Skeleton It is the Framework of Bones तो Bones किती है टोटल इन human body एन मेर्चर अडल परसन 2 0 6 तो यह appendical skeleton जो Bones का है इसको हम further 2 में डिवाइट कर देंगे वो that is axial skeleton and appendicular skeleton Axion में कित्ती bones होती है 80 तो बच्ची हुई इसमें कित्ती होगी 1 26 Axial skeleton में हम दिख सकते है शा वर तो इसमें 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 इसमें 6 तरह किया further skeleton divide होता है तो इसको हमने न्यूमैनिक फ़र्म में लिख दिया है Shards तो अब इस तरह से Shards करके लिखा है तो हम देखते हैं क्या क्या नाम होते हो उसके जिसा क्या आपको सबसे फर्स्ट पता होगा इसकल, इसकल बोन्स वर्टीब्री इस्टर्नम अच्छा इसकल और हायोइट सेम रहती है अलग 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 इसले हायोइड रेप्स क्या इसकल में इयर ओसिकल्स आते नहीं इसले वह इयर या फिर और अडिट्री ओसिकल्स अलग लिख देते हैं इस आडिट्री ओसिकल्स शोल्डर नहीं शोल्डर एपेंडिकुलर में आएगा तो यह टोटल जो एक्सिस एक एक्सिस के अलग बॉड़ी में बॉन्स होती है वह यह सारी देती है यह भी देख लेते हैं फर्दर किता किता होता है पर यह निमोनिक्स से आप इसको रिलेड़ किये एससे इसकल्स एससे हायोइड एससे ओडिट्री ऑस्टिकल्स हार से रिप्स एससे स्टर्णम ओके तो शॉर्ट में देख लेते उपर उपर से कि एक्जेल्स की बॉन्स में कितने बॉन्स होते हैं इसकल्स होते हैं 22 वर्टिब्री होती है 26 स्टर्णम एक हायोड एक ग्रिप्स 20 12 प्लस 12 24 24 ऑडिट्री ऑस्टिकल्स 3 6 सो तोटल वी 80 ओके नाव एक एंडिकोलर स्केलेटिस में यह और इजी है क्योंकि इसमें एक एक मेरे सगी वलूलोलिम उपलिम यह सब है तो सहाट सहाट करके यह बना लेगा बच्यू 6 बोन के भी हम अलग से नाम याद कर सकते है वी 120 ऐसे ही हो जाएगा अपर और लोव लिम करके तो हम लिखेते फटाफट सोल्डर गल्डर पैल्विक गल्डर बस इसमें चार दो बोन्स होती है बाकि अपना क्या आएगा हाथ जो यह अपर और लोव लिम अपर लिम और लोव लिम शोल्डर गल्डर में फोर बोन्स राइड लेफ्ट की पैल्विक गर्डल की टू यह भी राइड लेफ्ट की अपर लिम शिक्स्टी लोड लिम अलसो शिक्स्टी इसका न्यूमानिक है पल्स ओके जैसी टोटल हमारी हो जाएगी 126 बोन्स यह सब राइड प्लस लेफ्ट राइड प्लस लेफ्टी होगा अच्छा ओके